ज्योतिष की दुनिया में आपका स्वागत है। यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको सूचना मिल जाए तो अलार्म बटन को ऑन करें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना न भूलें।
नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल के माध्यम से ज्योतिष सीख भी रहे होंगे। ज्योतिष सीखने की इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम पुनः आपके सामने एक नया वीडियो लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। तो आइए सबसे पहले हम यह जानते हैं कि आज के वीडियो में चर्चा का विषय क्या है, आज हम किस विषय पर बात करने वाले हैं। प्रस्तुत है आज के वीडियो में चर्चा का विषय षोडश वर्ग कुंडली एवं उनका परिचय। षोडश वर्ग कुंडली एवं उनका परिचय। षोडश वर्ग कुंडली के बारे में पिछले वीडियो में जानकारी बताई जा चुकी है। आज हम षोडश वर्ग कुंडलियों में जो सोलह कुंडलियां होती हैं उनका परिचय आपके सामने लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। षोडश वर्ग कुंडलियों के बारे में प्रारंभिक जानकारी हेतु आप हमारा पिछला वीडियो देखिए, उसमें सविस्तार षोडश वर्ग कुंडलियों की उपयोगिता के बारे में जानकारी बताई गई है। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक सूचना देना चाहते हैं कि हमारा एक चैनल और भी है जिसका नाम है हिंदू तीर्थ स्थल। उस चैनल पर हिंदू, जैन, बौद्ध एवं सिख समुदाय के संपूर्ण तीर्थ स्थलों की जानकारी प्रस्तुत की जा रही है। यदि आप उन तीर्थ स्थलों की जानकारी निरंतर प्राप्त करना चाहते हैं तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उपलब्ध है। आइए इस वीडियो को अब प्रारंभ करते हैं। महर्षि पाराशर ने सोलह वर्गों के अध्ययन के उपरांत ही कुंडली के फलादेश की बात कही है। सोलह वर्ग कुंडली होते हैं। सोलह वर्ग कुंडलियों का अध्ययन करने के बाद ही किसी कुंडली का फलादेश करना चाहिए, ऐसा महर्षि पाराशर का कहना है। किसी भी कुंडली के विश्लेषण में कम से कम छह वर्गों का अध्ययन अवश्य करना चाहिए। जो सोलह वर्ग हैं उसमें से कम से कम छह वर्गों का विश्लेषण अवश्य करना चाहिए, उसके बाद ही फलादेश जारी करना चाहिए। इन सोलह वर्गों को महर्षि पाराशर जी ने चार समूहों में विभाजित किया है। जो सोलह वर्ग हैं इनको चार समूहों में विभाजित किए हैं। वे कौन-कौन से समूह हैं, आइए देखते हैं। प्रथम समूह, प्रथम समूह में षोडश वर्ग। षोडश वर्ग अर्थात पूरी सोलह की सोलह कुंडलियां, जो भी सोलह वर्ग हैं वे सभी इस समूह में रखे गए हैं। द्वितीय समूह में षड वर्ग, षड वर्ग अर्थात छह कुंडलियां। यहां पर बताया गया ना कि कम से कम छह वर्गों का अध्ययन अवश्य करना चाहिए। तृतीय समूह सप्तवर्ग, सप्तवर्ग के अंतर्गत सात कुंडलियां होती हैं, सात वर्ग होते हैं। चतुर्थ समूह में दस वर्ग अर्थात इसमें दस कुंडलियां होती हैं, दस वर्ग होते हैं।
आज हम षोडश वर्ग के बारे में, उनके नाम के बारे में, उनकी उपयोगिता के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। प्रथम समूह षोडश वर्ग के सोलह वर्ग और उनसे विचारणीय विषय, यह पाराशरी वर्ग है। इसमें तीन कॉलम लिए गए हैं, वर्ग नाम, वर्ग कोड और विचारणीय विषय। वर्ग नाम अर्थात उस वर्ग कुंडली को किस नाम से जाना जाता है, वर्ग कोड अर्थात उसका कोड क्या है, और उस वर्ग कुंडली से विचारणीय विषय अर्थात उस वर्ग कुंडली से क्या-क्या विचार किए जा सकते हैं। वर्ग नाम लग्न, वर्ग कोड डी वन, विचारणीय विषय लग्न से मूल कुंडली कहलाती है, लग्न कुंडली ही मूल कुंडली कहलाती है। जातक से संबंधित संपूर्ण जानकारी यही देती है। यह एक परिपूर्ण कुंडली है। समस्त वर्ग कुंडलियां इसी कुंडली से बनती हैं। जब लग्न कुंडली होगा तभी बाकी वर्ग कुंडलियों को आप तैयार कर सकते हैं, इसलिए लग्न कुंडली सबसे पहली और मूल कुंडली मानी जाती है। वर्ग का नाम होरा, वर्ग कोड डी टू, विचारणीय विषय में धन संपदा, परिवार, वाणी और भाषा। वर्ग नाम द्रेष्काण, कोड डी थ्री, विचारणीय विषय भाई बहन, क्षमता, पराक्रम और साहस। वर्ग नाम चतुर्थांश, वर्ग कोड डी फोर, विचारणीय विषय भाग्य, चल अचल संपत्ति, भूमि, भवन, वाहन। वर्ग नाम सप्तमांश, वर्ग कोड डी सेवन, विचारणीय विषय पुत्र पौत्रादि अर्थात संतान। वर्ग नाम नवमांश, वर्ग कोड डी नाइन, विचारणीय विषय जीवन साथी एवं वैवाहिक जीवन, भागीदारी, साझेदारी। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छह वर्गों के नाम आ गए, दस और बचे हैं, आइए देखते हैं। वर्ग नाम नवमांश, वर्ग कोड डी नाइन, यह पिछले पेज पर भी आप देख चुके हैं, गलती से यहाँ पर फिर से आ गया है, देख लीजिए फिर से। विचारणी विषय में जीवन साथी एवं वैवाहिक जीवन, भागीदारी जिसे साझेदारी भी कहा जाता है। वर्ग नाम दशमांश, वर्ग कोड डी टेन, विचारणी विषय व्यावसायिक जीवन, सम्मान, सफलता, पदोन्नति, पदावनति, राज्य एवं कर्म। वर्ग नाम द्वादशांश, वर्ग कोड डी ट्वेल्व, विचारणी विषय माता पिता, वंश, पूर्व जन्म से संबंधित कर्म।
वर्ग नाम षोडशांश, वर्ग कोड डी सिक्सटीन, विचारणी विषय चल संपत्ति, सामान्य खुशी, वाहनों से सुख एवं दुख। वर्ग नाम विषांश, वर्ग कोड डी ट्वेंटी, विचारणी विषय आध्यात्मिकता, पूजा पाठ एवं उपासना का फल। वर्ग नाम चतुर्विशांश, वर्ग कोड डी ट्वेंटी फोर, विचारणी विषय ज्ञान की प्राप्ति, शैक्षणिक सफलता। वर्ग नाम सप्तविशांश, वर्ग कोड डी ट्वेंटी सेवन, विचारणी विषय बलाबल, बलाबल अर्थात शारीरिक क्षमता एवं कमजोरी, आप मजबूत हैं या शरीर से कमजोर हैं वह सप्तविंशांश से देखेंगे। वर्ग नाम त्रिशांश, वर्ग कोड डी थर्टी, विचारणी विषय अरिष्ट, दुर्भाग्य एवं बुराई। वर्ग नाम खवेदांश, वर्ग कोड डी फोर्टी, विचारणी विषय सामान्य शुभ अशुभ प्रभाव, जो भी सामान्य रूप से शुभ अशुभ प्रभाव होते हैं वे खवेदांश से देखे जाते हैं। वर्ग नाम अक्षवेदांश, वर्ग कोड डी फोर्टी फाइव, विचारणी विषय चरित्र आचरण।
वर्ग नाम षट्यांश, वर्ग कोड डी सिक्सटी, विचारणीय विषय समस्त प्रकार के शुभ एवं अशुभ प्रभाव।
यहाँ पर आप देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, नौ मास पिछले में भी था, यहाँ पर गलती से आ गया था, यहाँ पर दस हैं, पिछले पेज पर छः, तो दस और छः सोलह, यही षोडश वर्ग हम देख रहे थे, सोलह वर्ग कुंडलियों का अध्ययन कर रहे थे।
षोडश वर्ग में सोलह वर्गों को लिया गया है, लेकिन इन सोलह वर्गों के अतिरिक्त भी कुछ वर्ग हैं। महर्षि पाराशर के अनुसार पर तो सोलह वर्ग ही लिए गए, लेकिन महर्षि पाराशर के मत के अलावा भी कुछ ऐसे वर्ग हैं जिन्हें वर्ग कुंडली के नाम से जाना जाता है। वे कौन से वर्ग हैं, आइए देखते हैं।
वर्ग नाम पंचमांश, वर्ग कोड डी फाइव, विचारणी विषय आध्यात्मिक प्रवृत्ति, पूर्व जन्मों के पुण्य एवं संचित कर्मों की जानकारी। वर्ग नाम षटमांश, वर्ग कोड डी सिक्स, विचारणी विषय स्वास्थ्य, रोग के प्रति अवरोधक शक्ति, ऋण, झगड़े आदि की विवेचना। वर्ग नाम अष्टमांश, वर्ग कोड डी एट, विचारणी विषय आयु एवं दुर्घटना के विषय में जानकारी। वर्ग नाम एकादशांश, वर्ग कोड डी इलेवन, विचारणी विषय बिना परिश्रम किए धन की प्राप्ति, पैतृक संपत्ति, शेयर, जुआ सट्टा से धन की प्राप्ति। इस तरह से सोलह वर्गों के अलावा पांच अपाराशरी वर्ग भी हैं। इसके अलावा भी कुछ वर्ग हैं जिन्हें उच्च वर्ग कहा जाता है।
नवमांश अष्टमांश इसे डी सेवेंटी टू के नाम से जाना जाता है। नव नवमांश डी नाइन्टी वन के नाम से जाना जाता है। द्वादशांश नवमांश डी वन जीरो एट के नाम से जाना जाता है। नाडियांश डी वन फिफ्टी के नाम से जाना जाता है। अर्धनाडियांश डी थ्री हंड्रेड के नाम से जाना जाता है। यह उच्च वर्ग कहलाते हैं। इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने षोडश वर्ग कुंडली एवं उनके परिचय के बारे में जानकारी प्रस्तुत की गई। मैं आशा करता हूं कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके अवश्य बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, जिससे कि षोडश वर्ग कुंडलियों के बारे में सभी लोगों को जानकारी प्राप्त हो सके। अब मुझे आगे दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की जय, जय गुरुदेव।